Hey guys, welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूं वो है ये वेज पुलाव, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत इजीली और क्विक तरीके से मैंने इसको बनाया है। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरा चैनल। और यहाँ पे वेज पुलाव मैंने डायरेक्ट कुकर में बनाया है, आप राइस को बॉईल करके भी बना सकते हैं। तो चलिए फिर फटाफट से रेसिपी देखते हैं और बनाते हैं वेज पुलाव।
अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो वेज पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो कटोरी बासमती राइस लिए हैं। आपके पास जो भी राइस अवेलेबल हैं आप वो ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने ये लंबे वाले बासमती राइस लिए हैं। तो वेज पुलाव बनाने के लिए हमें कुछ वेजिटेबल की आवश्यकता पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल ली हैं। बीन्स है, गाजर है, शिमला मिर्च है, पत्ता गोभी है और एक मीडियम साइज़ का आलू है जिसको कट कर लिया है। और इन सभी सब्जियों को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट किया है। आपके पास जो भी सब्जी अवेलेबल है आप वो ले सकते हैं। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरी फ्रोज़न मटर। तो आपके पास अगर फ्रेश मटर है तो आप वो भी ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप फ्रोज़न मटर का यूज़ भी कर सकते हैं। तो चलिए आगे की तैयारी देखते हैं। तो वेज पुलाव बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली है एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने यहाँ पे ऐसे लंबे लंबे पीसेस में कट किया है। नेक्स्ट यहाँ पे चार से पाँच हरी मिर्च हैं, उनको भी लंबा लंबा काट लिया है। हरी मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं कि आप कितना तीखा खाना पसंद करते हैं। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे अदरक को कद्दूकस करके लिया है और लहसुन को लंबा लंबा पीस कट करके लिया है। तो इन सभी चीज़ों की भी हमें ज़रूरत पड़ेगी वेज पुलाव बनाने में। तो वेज पुलाव बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ मसाले लिए हैं, जैसे यहाँ पे है तेज़पत्ता, शाही जीरा है, जीरा है और चक्रफूल है, दालचीनी है, बड़ी इलायची है और ये यहाँ पे दो लौंग है, दो काली मिर्च है और जावित्री है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने हींग ली है थोड़ी सी और नमक है, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। रिफाइंड ऑयल है, एक चम्मच घी का यूज़ किया है मैंने। और यहाँ पे कुछ ड्राई मसाले हैं, जैसे धनिया पाउडर है एक चम्मच, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर है। नेक्स्ट यहाँ पे आधी में आधी चम्मच हल्दी पाउडर है, गरम मसाला है और यहाँ पे है बिरयानी मसाला पाउडर। अगर आपके पास बिरयानी मसाला और गरम मसाला नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो चलिए फिर हम बनाना शुरू करते हैं वेज पुलाव। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है गार्निशिंग के लिए धनिया पत्ती। तो यहाँ पे इसको बारीक बारीक मैंने चॉप कर लिया है।
तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने जो ये बासमती राइस लिए थे दो कटोरी, उनको हम दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे से इन राइस को वॉश कर लिया है दो से तीन बार। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो गैस पे मैंने कुकर चढ़ा दिया है और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है और इसमें अब मैं ऑयल डाल दिया है जो दो चम्मच लिया था। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है तो हम अब इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। तो ऑयल गर्म हो चुका है तो सबसे पहले यहाँ पे जो साबुत मसाले लिए थे उनको ऐड करेंगे और साथ ही साथ मैं यहाँ पे जो हींग ली थी उसको ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे ये इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अदरक और लहसुन को भी हम ऐड करेंगे और इन सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए हम एक मिनट के लिए भून लेते हैं ताकि इनका जो भी कच्चापन है वो निकल जाए। तो अभी हम इसमें जो हरी मिर्च ली थी हमने उसको ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं कि अच्छे से भुन चुकी हैं। तो अब हम इसमें यहाँ पे ऐड करेंगे लंबा लंबा जो प्याज चॉप करके रखा हुआ था उसको ऐड करेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे हम अगेन। और प्याज का कच्चापन ख़त्म होने तक हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भून लेते हैं। तो ये देखिए प्याज भी अच्छे से भुन चुकी है। अब हमने जो यहाँ पे वेजिटेबल ली थी उनको ऐड कर देंगे, गाजर, आलू, शिमला मिर्च, बीन्स और पत्ता गोभी। तो इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे। वेजिटेबल आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं कि आपके पास जो भी हैं तो आप वो डाल सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। तो सारी वेजिटेबल मैंने ऐड कर दी हैं और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे फ्रोज़न मटर जो एक कटोरी लिया था मैंने उसको ऐड करेंगे। फ्रेश मटर का भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास फ्रोज़न मटर है तो मैं उसका यूज़ कर रही हूँ। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए हम एक मिनट के लिए भूनेंगे। तो एक मिनट होने के बाद हम इसमें नमक ऐड कर देंगे और नमक ऐड करने के बाद हम इसको एक मिनट के लिए और भून लेते हैं। तो यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं। अब हमने जो ड्राई मसाले लिए थे उन सभी को हम ऐड करेंगे और इन सभी को मिक्स करते हुए हम अगेन इसको एक से दो मिनट के लिए भून लेते हैं। पहले हम मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ ये देखिए अच्छे से सारी चीज़ें भुन चुकी हैं। तो अब हमने जो यहाँ पे बासमती राइस जो लिए थे उनको ऐड करेंगे। तो यहाँ पे सारे राइस मैंने मिला दिए हैं और अब एक स्पून की मदद से मसाले को और राइस को हम दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने।
तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डाल के हम इसको बॉईल करने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे मैं डेढ़ से दो गिलास का पानी का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं पानी ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे पानी ऐड कर दिया है। अब हम इसका कुकर का ढक्कन लगा के तीन से चार सीटी आने तक हम इसको बॉईल करने के लिए रख देते हैं। तो ये देखिए कुकर ठंडा हो चुका है और पुलाव भी बहुत बढ़िया तरीके से बन चुका है। तो अब हम यहाँ पे ऊपर से एक चम्मच घी का यूज़ करूँगी। अगर आप घी का यूज़ नहीं करना चाहते तो स्किप कर सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। तो घी को हम पुलाव में अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमने जो यहाँ पे बारीक धनिया पत्ती चॉप करके रखी हुई थी उसको ऐड करेंगे और इनको हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे धनिया पत्ती भी अच्छे से मिक्स कर दी है। तो चलिए हम एक प्लेट में, सर्विंग प्लेट में सर्व करते हैं। तो वेज पुलाव बनकर एकदम तैयार है। गर्मा गर्म आप सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी वेज पुलाव बनकर तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। I hope आपके लिए हेल्पफुल रहे और आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई हो। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।